Hello everyone, Hi, how are you? Once again, welcome back to our channel, Sarjeet of Mediquip. I am Sanjeeb Bansal, distributor of medical equipments and healthcare products. In this video, friends, जो product मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, तो एक ऐसा product है, जो घर-गर में इस्तमाल करा जाता है. That is basically the sugar testing monitor, glucometer. Glucometer एक ऐसा product है, जो बहुत सारे घरों में पाया जाता है, अक्सर पाया जाता है. से ले भी आते हैं, from any chemist shop, any retailer, or any surgical dealer, and we start using it. But what I am here is, to educate you about this product, जैसे कि आपको मेरी वीडियो में मालूम है. बस एक आपसे request जरूर रफेरेंट जी वीडियो स्टार्ट करने से पहले, मैं आपसे क्या हूंगा, कि आप मेरी वीडियो को प्लीज पूरा देखिएगा, शेयर भी करिएगा, क्या पता इस knowledge से, किसका benefit हो जाएगा. यह सब करने के बीच में, कुछ मिस्टेक से होती है, जिसकी वज़े से, शुगर के रिज़र्ट में वरियेशन आती है, तो मैं आपको वही चीज़ बताना चाहता हूं, वही चीज़ एजुकेट करना चाहता हूं. आपके हाथ जो हैं, बिल्कुल फ्रेंड साफ होने चाहिए, इससे भी रिज़र्ट में फरक पड़ जाता है, बिलीव में, यह जो आपका प्रिकर है, और इसके अंदर जो हमने नीडल लगा रहे हैं, इसको किसी भी चीज़ से, कॉटन पे स्पिरिट लगाके, इसको स्टरलाइज कर लीज़े, या किसी स्वैप से कर लीज़े, इसको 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 क तो पिप इंडल को एक ही बारी यूज करिए उसके आफ थ्रो कर दीजे वन नीडल तो अर्ड़ी में पुएंट अब एक और पॉइंट आपको बताता हूं जब भी शुगर चेक करें हमें यह जो प्रिकर है किसी भी हमारे फिंगर के टिप के उपर रखना है और फिर ब्लड कुछ लोग क्या करते हैं यहां पर लगा देते हैं यहां लगा देते हैं नीचे लगा देते हैं that is not the right way उससे क्या है कि आपका मतला blood drop भी नहीं निकलेगी और आपको pain भी हो so this is another precaution now coming on to this system glucometer अब जब भी आप इससे sugar check करें यह main point है आप ध्यान से सुनिएगा जब भी आप glucometer से sugar check करें sugar check करने के बार में just keep it in the normal room temperature अपनी almira में रखिए डॉर में रखिए don't keep it in fridge don't keep it in sunlight ना इसको दूप में रखना है ना इसको फ्रिज में रखना है ना excessive heat में रख ना है क्योंकि उससे strips खराब हो जाती है और regular results आते हैं correct this is one point ध्यान रखिएगा अब एक और बहुत बड़ा point यह जो strip आपको नज़र आ रही है machine की this is the major component of this product glucometer अब क्या होता है जब हमें strip निकालनी है यह एक strip निकालते है एक strip हमने निकाली एक बात ध्यान रखिएगा य चाहेंगी उंगली गीली नहीं होनी चाहिए strip खराब हो जाएगी और जैसे हमने एक strip निकाली जैसे मैंने भी कियागा immediately close the bottle यह bottle जो है मतलब खुली नहीं रहने चाहिए अगर यह ऐसे खुली रह गई तो strips में moisture catch हो जाएगा और results में irregularity आएगी तो यह बात जो है यह आप दिखा देता है कुछ लोग कहते हैं yellow means low battery no it is not low battery it means कि आपका sugar level उस time पे extraordinarily low हुआ है जो की prescribed machine का level है उससे भी नीचे that is known as a stage of hypoglycemia so उस time पर friends मेरी आपसे request है कुछ भी sweet ले लीजे cold drink ले लीजे as a precaution and immediately consult your doctor अगर यहां पे steam पे है चाही आ जाता है this means कि आपकी sugar उस time पे excessively high होई भी है that is known as hyperglycemia so take precautions immediately immediately consult your doctor that is the point and now एक और point आपको इसका बताता हूँ normally क्या होता है कि जब भी किसी की sugar fluctuate करती है तो obviously panic level उपर होता है हमने sugar check करी इसमें sugar आई we are not satisfied we say कि मेरी तो इतनी sugar है यह नहीं glucometer खराब है यह hundred point जाला दिखा रहा है agreed हो सकता है maybe खराब हो electronic product है तो इसको test करने का आपको एक homely तरीका बताता हूँ जो कि बहुती easy है इसको test करने का तरीका क्या है कि आपके घर में जो भी non-diabetic हैं आप उनकी सुवे सुवे खाली पेट fasting sugar चेक कर दीज़े अगर उनकी sugar ठीक आती है अगर machine खराब है तो उन्हें diabetic बना देगी अगर उनकी sugar ठीक आई है तो this means कि आपकी sugar भी ठीक दिखाई है this means आपकी body में sugar fluctuate कर रही है तो this is the best way to judge your machine Glucometer और strips का जैसे मैंने आपको बताया है ध्यान रखेएगा यह major component है Glucometer में कभी भी problem होती है मैं आपको उताता हूं machine में कभी problem नहीं होती problem is always with strips always maintain the potency of these strips that is the main point कभी भी आपने sugar check करनी है friends सुवे सुवे खाली पेट करिए fasting नाश्ता करने के और दो दो गंटे बार आफ्ट two hours करिए that is known as PP या कभी अगर random sugar check करनी है कभी आप कोई physical symptom आ रहा है कोई गवरात हो रही है कुछ हो रही है then do the random testing so these are some of the points which I am telling you about this product Glucometer so I hope जो मैंने आपको जितना आज की वीडियों बताया फिर वीडियों बहुत लंबी हो जाएगी आप लोग जो है देखेंगे नहीं so it is my once again request to you please पूरी वीडियो देखिए इसे शेर भी करिए बहुत लोगो का फायदा हो सकता है so friends once again thank you very much I am Sanjeeb Bansal from Sargeet of Mediquip see you in the next video with the next product thank you very much stay happy stay positive stay fit thank you very much